हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे इस चैनल में स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि बच्चों की मालिश कैसे की जाए, कब से स्टार्ट करें और बच्चे की मालिश के लिए कौन सा तेल यूज करें और मालिश करने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, उसके साथ-साथ बच्चे की Exercise कौन-कौन सी करनी चाहिए, वो सब मैं इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करूंगी। तो चलिए बताती हूँ मैं आपको। देखिए, ये मेरा बेबी है फाइव मंथ का, उसके लिए मैंने यहाँ पे कोकोनट ऑयल यूज किया है। और सबसे पहले मैं फोरहेड की मालिश कर रही हूँ। सबसे पहले आपको फेस से मालिश को स्टार्ट करना है। और देखिए, इसको मैं सेंटर से लेके ऐसे साइड पे ऐसे लेके जाएंगे और मालिश करने से पहले ऑयल जो है उसको अच्छे से गर्म कर लेंगे और फिर जब वो गुनगुना रह जाएगा उस ऑयल से हम बच्चे की मालिश करेंगे। सेंटर से लेके ऐसे साइड से निकाल देंगे। उसके बाद जो है चिक्स की मालिश ऐसे हम ऊपर की तरफ करेंगे और मालिश करते हुए हम जो फेस के जो पार्ट्स है उनको हम थोड़ी शेप भी देंगे। और यहाँ पे देखिए, ये आइज़ के नीचे इस तरह से मालिश करनी है। और अब जो है मालिश के साथ साथ ये रहता है मन में कि हमें कितने मंथ की बेबी की मालिश स्टार्ट करनी चाहिए। और ये जो पार्ट्स है नोज के नीचे, हमें इसको ऐसे थोड़ा सा दबाना है, दबा के मालिश करनी है यहाँ पे, क्योंकि इससे क्या होगा, कई बार ये उभरा हुआ पार्ट होता है बेबी का, तो ये अच्छे से सेट हो जाएगा। उसके बाद हम नोज को भी शेप देंगे यहाँ पे, जिससे क्या होगा, बच्चे की नोज जो है अच्छे से शेप में आ जाएगी। क्योंकि बर्थ के बाद जो है अगर हम बच्चे को कुछ पार्ट जो है जिनको अगर शेप दें तो वो सही से सेट हो जाएंगे। मालिश जो है हमेशा जो है वन मंथ के बाद ही स्टार्ट करनी चाहिए, क्योंकि ये बातें जो है जब मेरा फर्स्ट बे हुआ, बेबी हुआ था तो उस टाइम मैंने डॉक्टर से कंसल्ट की थी, तो उन्होंने बोला कि आप वन मंथ के बाद ही मालिश को स्टार्ट करना। और फिर जो है हम बालों में भी अच्छे से ऑयल लगा देंगे और थोड़ी सी मसाज करेंगे। और बीच में बालों के जहाँ पे जो तलुआ होता है गड्ढा सा, वहाँ पे सारी हड्डियों का जॉइंट होता है बच्चे के, तो जब तक वो नहीं भरता तो वहाँ पे भी हमें अच्छे से ऑयल लगाना है, जिससे कि वो अच्छे से भर जाए यहाँ पे। और इस तरह से देखिए, आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब आप बच्चे की मालिश स्टार्ट कर रहे हैं उससे पहले आप बच्चों को किसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व कीजिए, मतलब आप उसके साथ बातें कीजिए, आई कांटेक्ट रखिए उसके साथ। और जब बच्चा आपकी बातों को बड़े ध्यान से सुनेगा तो क्या होगा, वो अच्छे से मालिश को एंजॉय करो-, करेगा। कई बार क्या होता है, बच्चे रोने लग जाते हैं और वो मालिश को नहीं करवाते। और अब जो है मैं यहाँ पे चेस्ट की मालिश करूँगी। चेस्ट की मालिश आपको हार्ट शेप में ऐसे करनी है और हमेशा ऑयल को जब आप मालिश कर रहे हैं तो अच्छे से अपने हाथों में रब करके मसल कर फिर ही हमें बॉडी के ऊपर लगाना है। और जो पा-, जितना पार्ट का ऑयल आप लगा रहे हैं बॉडी के ऊपर, आपको उसे अच्छे से बॉडी के अंदर रमा देना है।
ये नहीं है कि हमने सिर्फ ऑयल लगा दिया और मसाज हो गई, क्योंकि हर एक पार्ट के ऊपर हमें दो तीन मिनट लगाने हैं। और ये फेफड़ों की मालिश मैंने कर दी यहाँ पे। और अब जो है बच्चे के मैं टमी पार्ट जो पेट की मालिश है वो करूँगी। उसको आपको क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करना है और मालिश करते टाइम बिल्कुल सॉफ्ट हाथों का यूज करना है। जब आप स्टार्ट में बच्चे जिस दिन मालिश स्टार्ट करें बिल्कुल ही सॉफ्ट हाथ, बिल्कुल ही लगा लो कि बच्चे को आप सिर्फ टच कर रहे हैं वैसे करना है। और फिर जो मैं इसे थोड़ा यहाँ पे दबा कर मालिश करूँगी, जिससे क्या होगा बच्चे की जो कोलिक गैस की प्रॉब्लम है वो भी दूर हो जाएगी। और फिर जो एंटी क्लॉकवाइज में कर दूँगी ऐसे। मालिश से क्या होगा, और अब जो है ऊपर का जो कंधे का भाग जो है उसको हम यहाँ पे ऐसे नीचे की तरफ ऐसे मालिश करनी है। मालिश से क्या होगा, बच्चे की जो है ओवरऑल ग्रोथ अच्छी होगी। उसके साथ साथ कई बच्चों को जो नींद की प्रॉब्लम रहती है कि बच्चे सोते नहीं हैं, कई पेरेंट्स की शिकायत रहती है कि बच्चे सोते नहीं हैं, तो इससे क्या होगा बच्चे को मालिश करने के बाद नींद बहुत अच्छी आएगी। और मालिश करने से बच्चा जो है एक्टिव रहेगा सारा दिन। और उसके बाद हाथों की मालिश करेंगे। हाथों की मालिश के लिए मैंने हाथों पे अच्छे से ऑयल लगा लिया है और अब जो है इसको ऊपर की तरफ मालिश करेंगे। और ये उंगलियों के जो पार्ट है उनको भी अच्छे से मालिश कर दी है और अब अच्छे से इसको मैं रब कर दूंगी। स्टार्ट में आपको बच्चे की मालिश जो है बिल्कुल सॉफ्ट हाथों से करनी है, लेकिन जैसे जैसे बच्चा थोड़ा बड़ा होता जाएगा आपको जो है थोड़ा थोड़ा अच्छे से मालिश करनी है, दबा दबा करनी पड़ेगी थोड़ी सी। और इसी तरह से मैं दूसरे हाथ की भी मालिश कर लूँगी। और अब मसाज करेंगे बेबी के नीचे पैर के तलुओं की। यहाँ पे अच्छे से ऑयल मैंने रब कर दिया है। और अब जो है यहाँ पे एक्वाप्रेशर की तरह सारे पॉइंट काम करते हैं, तो ये एक्वाप्रेशर होता है हमारे पूरी बॉडी पार्ट्स का, तो इसलिए यहाँ पे है जो अच्छे से ऑयल लगाने के बाद और जो ये पार्ट्स हैं इनको हम अच्छे से अंगूठे से दबाएंगे। अंगूठा चुबाना नहीं है, बिल्कुल फ्लैट जो होता है पार्ट उससे हम इसको ऐसे धीरे धीरे प्रेस करेंगे जिस तरह मैं कर रही हूँ इसमें। और ये वाला जो पार्ट है तलुआ की मसाज का, ये मैंने अलग से बनाया था क्योंकि जिस दिन मैं पूरी मसाज कर रही थी बॉडी की उस दिन जो ये वाला पार्ट जो है मिस हो गया था, उसमें रिकॉर्ड नहीं हो पाया था, तो इसलिए ये मैं अलग से बनाया है। और अब जो ये पार्ट्स हैं इसमें देखिए, इसके बाद तलुए की मसाज होने के बाद हम टांगों की मसाज करेंगे और जिस तरह मैंने ऑयल लगा लिया है और जो नी है वहाँ पे इस तरह से मसाज करेंगे दोनों साइड से हाथों को लेके। और फिर जो है घुटनों से ऊपर हम ऊपर की तरफ करेंगे मसाज। और उसी तरह से मैंने दूसरी टांग की मसाज कर दी है। और अब देखिए साइड में हम इस तरह से करेंगे ऊपर की तरफ। और देखिए बेबी यहाँ पे जो है अच्छे से मसाज को एंजॉय कर रहा है। और ये मसाज जो मैं थोड़ा सा दबा के कर रही हूँ क्योंकि अब जो ये है अब पाँच महीने का हो चुका है, तो इसको जो है अच्छा लगता था। स्टार्ट में बिल्कुल धीरे धीरे करती थी। और अब जो है बैक की मसाज कर देंगे बेबी की।
बैक की मसाज करते हुए बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है। बैक जो हमारी रीढ़ की हड्डी होती है उसके ऊपर हम ज़्यादा जो है दबाव नहीं डाल सकते, क्योंकि वो हमारी बॉडी का मेन आधार होती है। तो इसलिए जो है उसकी मालिश बड़े ही ध्यान से करने की ज़रूरत है। और जो पीछे का जो लेग्स का पार्ट है और ऊपर जो हिप्स है, अब मैं उनकी मालिश कर दूँगी। जैसे मैं इस वीडियो में मालिश कर रही हूँ, हिप्स की मालिश भी ठीक उसी तरह से करनी है ऊपर की तरफ। और अब जो है मालिश करने के बाद बच्चा जो है अच्छे से सो जाएगा। कई बार ये रहता है कि बच्चों को मालिश सुबह करें या शाम को, आप सुबह या शाम जो आपको टाइम शूट करे, मॉर्निंग इवनिंग, किसी भी टाइम पे आप बच्चे की मालिश कर सकते हैं। देखिए हमें रीढ़ की हड्डी की मालिश इस तरह से करनी है, बीच में उसको दबाना नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो रीढ़ की हड्डी होती है वो बिल्कुल छोटे छोटे छल्ले टाइप से बनी होती है, तो जिससे क्या होगा हम बीच में उसके ऊपर, और वो अभी नाजुक होते हैं तो हम उसके ऊपर ज़्यादा प्रेशर नहीं लगा सकते। और ये जो है मैंने साइड से बच्चे की मालिश कर दी है। और अब ऊपर जो है कंधों के पास इस तरह से हम अंदर की तरफ लेके आएंगे। और ये मैंने ऊपर नेक की मालिश कर दी है। और लास्ट में जो पार्ट्स जो है पीछे हेड का रह गया था, आप चाहो तो हेड की अच्छे से मसाज कीजिए, अच्छा सा ऑयल लगा के। और अब जो है मैंने सारी मसाज कर दी है। अब मैं करवाऊंगी मेरे बेटे को Exercise. Exercise के लिए आपको इस तरह से Exercise करनी है। ये वाला पार्ट्स करेंगे, आपको आठ आठ दस दस बार ऐसे करना है। और उसके बाद जो है, क्योंकि Exercise करने से क्या होगा, बच्चा बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाएगा। और फिर हम इस तरह से करेंगे इसको। और ये भी हमें उतना ही करना है, बिल्कुल सॉफ्ट, ऐसे नहीं है कि बिल्कुल ही हम बच्चे को बीच से ये लगा लो कि उठा के मरोड़ दिया या कुछ ऐसे नहीं करना, बस ज़्यादा तकलीफ़ नहीं देनी है हमें, सॉफ्ट और बिल्कुल जितना एडजस्ट उतना ही करना है। और अब जो है ऊपर वाली इस तरह से करेंगे। और ये वाला जो स्टेप है मेरा बेटा बहुत ज़्यादा एंजॉय करता है, उसको बहुत खुशी होती है। यहाँ पे हम जो पिंडलियाँ हैं टांगों की, उनको हम ऐसे प्रेस करेंगे, क्योंकि कई बार क्या होती है बच्चे के बर्थ के बाद ही टेढ़ी होती हैं थोड़ी सी, और अगर हम इनको ऐसे दबाएंगे तो सेट हो जाती है। और अब देखिए इसको करने से इसको बड़ा मज़ा आता है और हंसता रहेगा इसके करने के साथ। तो इस तरह से जो है सारी Exercise हो जाएगी। आप Exercise किसी भी टाइम कर सकते हैं, मैं तो मालिश के साथ ही करती हूँ, क्योंकि इससे क्या है बच्चा जो है और ज़्यादा एक्टिव हो जाता है।
और मसाज के लिए आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं वैसे, जो भी आपकी बेबी को सूट करे। और लेकिन गर्मियों के मौसम में कोकोनट ऑयल जो है वो ज़्यादा अच्छा रहता है, उसकी तासीर ठंडी होती है और वैसे जो है सभी बच्चों को सूट भी कर जाता है। तो इसलिए जो है आप कोकोनट ऑयल ले सकते हैं या फिर सरसों का ऑयल या फिर बादाम ऑयल, आप वैसे किसी भी ऑयल से मसाज कर सकते हैं। कई जो है डाबर लाल जो तेल होता है उससे मसाज करते हैं। जैसे मैं सर्दियों में बादाम से करती थी और अब गर्मियों में जो है मैं कोकोनट ऑयल से मसाज कर रही हूँ। तो आई होप आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। इस तरह की और भी वीडियो कंटेंट प्राप्त करने के लिए चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।